क्या आप सबको अपने अपने पेशेंट की दिमागी बीमारी के बारे में पता है कि वो दिमागी तौर पे बीमार है? कि आपको अभी भी लगता है कि जानबूझ के कर रहा है या उसकी आदत है? किसी को लगता है कि आपका पेशेंट जानबूझ के कर रहा है? किसी को भी? हाँ, ठीक है। तो अब जब पता लग गया है तो जो पहली इलाज की जो पहली सीढ़ी है ना, वो है कि मान लो कि ये बीमारी है। ठीक है, जैसे हम हर बीमारी को मानते हैं कि कैंसर है, टीबी है, कोविड हो गया, वायरल हो गया, हम बोलते हैं ना कि बीमारी हो गई, और फिर हम पूरा बीमारी और इलाज के हिसाब से चलते हैं। तो इस मीटिंग में जो कुछ भी बोला जाता है ना, वो इलाज है, क्योंकि कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि आप अस्पताल दाखिल करो, कुछ छोटा मोटा इलाज कर दो और वो दवा बीमारी चली जाएगी। ये बीमारियां पेशेंट के अंदर हैं और मरते दम तक ये कंडीशन रहेगी, मगर इलाज पूरा है, पेशेंट ठीक रह सकता है, इलाज से पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता है। मगर ये जो इलाज है ये लंबे हैं, इनमें टाइम लगता है। ठीक है, तो ये वाली बात को कुछ दिनों तक, कुछ महीनों तक दिमाग में दोहराओ कि आपके पेशेंट को दिमागी बीमारी है। जैसे पेट की बीमारी, किडनी की बीमारी, अगर किडनी की बीमार हो तो बीमारी हो तो उसका क्या मतलब है, किडनी खराब है। इसी तरह से हमारे पेशेंट के दिमाग में खराबी आ गई है। इट इज प्राइमरी इलनेस, जन्मांद्रु, कि इसका जो शरीर था वो बना ही इस तरह से था कि ये बीमारी हो सकती थी। फिर ये क्रॉनिक है, ये लंबे समय की है, ये प्रोग्रेसिव है, ये बढ़ती रहती है। अगर आपको लगता है कि कुछ महीनों से या कुछ दिनों से आपका पेशेंट बीमार है, ऐसा नहीं होता। ये बीमारी जब दिखती है उससे पहले ही दिमाग में आ जाती है, शरीर में ये पहले ही आ जाती है। फिर जब ये बढ़ती है तो ये बिहेवियर दिखती है, तो हमें पता लगता है। जैसे मान लीजिए पेशेंट बड़ा एग्रेसिव हो जाए, एकदम गुस्सा ज्यादा आ जाए, कलेश करने लगे, झगड़ने लगे, अजीब अजीब बातें करने लगे, या बिल्कुल सबसे कटकर ही बैठ जाए, रियलिटी से, सच्चाई से ही कट जाए, उसको जरूरत से ज्यादा शक हो जाए, अजीब अजीब उसकी बातें उसके दिमाग में आए, ये सब हमारी बीमारी के लक्षण हैं। और सबसे बड़ी बात जो डब्ल्यू एच ओ कहती है कि ये फेटल डिजीज है, ये जानलेवा बीमारी है अगर इलाज ना हो तो।
तो आप सोचो कि आपके घर में एक ऐसी बीमारी आई है जो वैसे ही इतनी खतरनाक है, वैसे ही उसने आपको इतना परेशान कर दिया है, और अगर उसमें हमारे जो हम जो फैमिली है, जो हम घर वाले हैं, अगर हम एक दूसरे पे चिल्लाते रहेंगे, एक दूसरे में नुक्स निकालते रहेंगे, तो ये बीमारी तो बढ़ती रहेगी ना। क्योंकि अगर हम ही मेंटली स्टेबल नहीं होंगे, अगर हमारा भी जानवर दिमाग ही चल रहा होगा हमेशा, हम भी एक दूसरे को या घर के वातावरण को ठीक नहीं रखेंगे, तो कभी हो ही नहीं सकता कि हमारा पेशेंट ठीक हो। ये मैं सबके लिए कह रही हूँ, क्योंकि ये बीमारी का इलाज सिर्फ और सिर्फ फैमिली करा सकती है। और अगर फैमिली अपना उसका जो दिमाग हो वो काम हो, स्टेबल हो, और वो पहले सीखे बैठ के, वो पहले अपने ऊपर भी काम करे, क्योंकि आप अपने आप से पूछो कि जब आप हॉस्पिटल पहुंचे हो तो आपके दिमाग में भी उलझने ही उलझने हैं, आप भी कोई सुख में नहीं हो, आपको भी परेशानी है, बहुत सारी टेंशन है, दिमाग में सौ सवाल है, सब कुछ सब कुछ जिंदगी में ऐसा लगता है कि बिखर गया, खराब हो गया। सही बात है, गलत है? तो फिर अब इस सिचुएशन को संभालें, बीमारी का इलाज कराएं या नई उलझने पैदा करें?
बीमारी का इलाज।
हम अफोर्ड नहीं कर सकते ना नई उलझने, क्योंकि इस टाइम हमारा सारा ध्यान होना चाहिए कि इस बीमारी का इलाज कैसे कराना है, और परिवार के बिना हो ही नहीं सकता वो इलाज। तो इसलिए जो मीटिंग्स है ना, अब जैसे रोज तीन तीन बार, चार चार बार हमें कमरे में जाके बुलाना पड़ता है, ये आपके लिए हो रही है, हमारे लिए भी आसानी है रोज सेम बातें बार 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 फैमिली को बताना, जिसमें फैमिली नहीं समझती है। ये आपको, आप लोगों के लिए सेशन है, आपको खुद छह बजे यहाँ पर आकर बैठ जाना चाहिए। कमरों में कुछ नहीं सीखना आपने, ना आपके अगर रिश्तेदार आ रहे हैं कुछ, ना रिश्तेदारों से कोई मदद मिलनी है, क्योंकि इस बीमारी के बारे में समाज में किसी को नहीं पता है कि ये बीमारियां हैं, इसमें कैसे हैंडल करना है। तो मैं चाहूंगी आप अपने प्रेजेंट जो डाउट है ना, प्रेजेंट जैसे रोज पूरा दिन आपके दिमाग में कैसे कैसे सवाल आते हैं, जब आपका पेशेंट परेशान कर रहा होता है, आपके दिमाग में क्या चल रहा होता है कि हम कैसे पेशेंट को संभालें, पेशेंट ऐसी बातें कर रहा है, वो क्यों कर रहा है, हमने आगे से कैसे जवाब देना है। आपका ध्यान इन बातों में होना चाहिए क्योंकि इलाज हो रहा है। ठीक है, तो कौन पहला अपना बात शेयर करेगा, कोई भी चीज?
अगर साइंस का मानना है कि जीन्स, एनवायरनमेंट और फैमिली, अब जो जीन्स है ना पिता पुरखी, उसको नहीं बदल सकता कोई, ठीक है। दो ही चीजों पे काम किया जा सकता है, वातावरण आपका आला दुआला और पर्सनालिटी, कि अपने अंदर जो हमारे अंदर ऐसी बातें हैं। और सर रोज बोलते हैं कि सिर्फ पेशेंट में नहीं होती, हर इंसान में कुछ ना कुछ कमजोरियां हैं, हर इंसान के अंदर जानवर दिमाग है जो परेशानी में रिएक्ट करता है। तो इस प्रोग्राम में पेशेंट को भी ठीक होना है और फैमिली को भी अपने ऊपर काम करना है।